उसके अलावा भ्रहमन समाज की जो भी मांग है उसको तुरंत माने ये सरकार तो तब ही सरकार का भी भला है और समाज का भी भला है अधरबाइस सरकार जाने की उल्टे गिंटी शुरू हो चुकी अब तो राम राम जी के गढ़ना चाओ फिर आज तो के मांग लेक आए थी आज यह आरक्शन मिलना थी यह दस परसेंट पहले बच्चा ने इसका उसमें नोकरी मिल जाती थी हैं अब यह कांश आयो आप निड्याना यह आठ साल से अब यह बंद है पहले मिलता था उससे बच्च पहले मिल जाती थी है बच्चों का भईशा है अधरमा लटका हुआ है तो लगा अपने सरकार यह मानने की यह बाप नहीं मानने की तो मनानी पड़ेगी वही अपना आप तो लिए होंगे अब नहीं मिलेगा तो और एक साल पीछे मिल जागा लेक्सन भी आगर अगर नहीं पहले जाए दूसरी सरकार में यह लागू बंद कर दिया है इनकी सरकार आकते बंद कर गया अब आगे आने वारे चुनाओं में आगे पता चलेगा अगर नहीं मानने दो हमें एलेक्षन की तरब देख रहे हैं हां और को उच्का विजाब को अब बच्चों के बारे मैं य यही देखे दाए है तो उसमें क्या बच्चों को आगे नोकरी एचानल सब्क आरी नबर वन है तो चाहो कि आप अपने जो समाज है इसकि नोकरी में नोकरी तो ब्यरुजगारी इतनी है बहुत ज्यादा तो नोकरी ने होगी तो बच्चे सब्सक्राइब कर दो कितने लोगों कि यहां पर पहुंचने की संख्या अनमान करीब 15-20,000 लोग पहुंचेंगे रनेबाद जी और आपका बाई शाब हमने मुख्य मुद्धाई सरकार से यह है कि जो ब्रहमणों के बच्चे इबी पीजी के माद्यम से स्लेक्ट हुए हैं कम से कम नई नोकरियों की तो टाइम लगता है स्लेक्ट हुए भी बच्चे एक साल से बटक रहे हैं बिल्दक के खा सरकार को जैसे ब्रहमण स्रकार बनाता है बनाना जानता है कि इनको अपनी व्रामणों की नि नहीं सुनी तो मैं सरकार से फिर यह काूंगा कि अभी बिगडी नहीं है संभाड ले बच्चे जो एक साल से भटक रहे हैं उनको जल्द से जल्द वाइनिंग दे उसके अलावा प्रहामन समाज की जो भी मांग है उसको तुरंत माने ये सरकार तो तब ही सरकार का भी भला है और समाज का भी भला है अदरबाई सरकार जाने की उल्टे गिंटी शुरू हो चुकी अब